Welcome back to Vishesh Classes. So आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो Previous Year Question है Digital Initiative के। Digital Initiative पे ऑलरेडी मैं दो क्लासेस अपलोड कर चुकी हूँ, तो अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। Digital Initiative एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लास्ट कुछ उससे Higher Education और ICT दोनों से ही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं तो मैंने दोनों को कंबाइन करके ही पूरे लेक्चर बनाए हुए हैं। और आज जितने भी Previous Year Question आए हैं अभी जून 2019 में, दिसंबर 2019 में, मैंने वो सब इंक्लूड करने की कोशिश की है। SWAYAM के मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ उसमें, बट कुछ रह गए थे जो मैंने इसमें डिस्कस किए हैं। तो अगर आपने SWAYAM भी नहीं देखा है, SWAYAM पे एक अलग से पूरा टॉपिक पूरा दिया हुआ है, क्योंकि SWAYAM पे बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो अगर आपने वो वीडियो भी नहीं देखी है तो आप वो देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe my channel. तो शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले कि हम पर्पज़ ही देखते हैं कि Digital Initiative का पर्पज़ क्या था। देखो, आजकल क्या है कि डिजिटल एजुकेशन एक अलग ही लेवल पे चली गई है, ठीक है। और बहुत सारे इनिशिएटिव हैं जो हमारे गवर्नमेंट ने लिए हैं इसके लिए, ठीक है, जिसमें से SWAYAM और SWAYAM PRABHA बहुत है। तो मेन कंसर्न जो mhrd का था वो क्या था कि इसको, इसका जो मेन कार्डिनल प्रिंसिपल थे एजुकेशन के हमारे, कि उसको एक्सेस मिले, इक्विटी मिले, क्योंकि आज का जो वर्ल्ड है वो वर्ल्ड ऑफ टेक्नोलॉजी है। मतलब कि इसमें जब हमारे पास जब ये हम कुछ ऐसे एजुकेशन जो अफोर्डेबल है, जिसमें सिर्फ इंटरनेट का यूज़ होना है, हाई क्वालिटी एजुकेशन है, मतलब जिन लोगों को एक्सेस नहीं मिला है, जो रूरल एरियाज़ में है, खासकर जो लड़कियां जो एजुकेशन नहीं कर पाती हैं अच्छे से बाहर जाके या कुछ, तो उनके लिए ये पूरा अच्छा था कि जो गवर्नमेंट है हमारी, उन्होंने कुछ इनिशिएटिव लिए ताकि जो ये बायसनेस है वो कम हो सके, जो स्किल, जो अनस्किल हैं लोग उनको स्किल बनाया जा सके। तो ये बहुत ही अच्छे पर्पसेज़ हैं जो इनिशिएटिव्स हैं। तो इन पे पहले मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, आप देख सकते हैं वहाँ पे मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। पर आज जो हम करेंगे वो इन पे Previous Year Question करेंगे। तो फर्स्ट है SWAYAM refers to. SWAYAM refers to क्या है? Study world of action learning for young aspiring minds, study webs of active learning for young aspiring minds, study student world of acting active learning for young aspiring minds and study webs of active learning for young awareness models. तो जो इसका फुल फॉर्म है, देखो फुल फॉर्म एक तो बहुत पूछते हैं, हर एक उसमें पूछते हैं। तो SWAYAM की जो फुल फॉर्म है वो है study webs of active learning for young aspiring minds. तो बी जो इसका है वो क्या है, फुल फॉर्म है, ठीक है। एक्टिव लर्निंग ये याद रखना, एक्टिव लर्निंग के उससे, ठीक है, और फॉर यंग एस्पायरिंग माइंड्स, ठीक है, study webs of active learning for young aspiring minds. Next जो SWAYAM के उस पर है कि SWAYAM की फुल फॉर्म क्या थी, ये हमने बताई है यहाँ पे। इसमें बेसिकली नाइन नेशनल कोऑर्डिनेटर्स अपॉइंट होते हैं जो सारा कंटेंट मैनेज करते हैं। और जो SWAYAM में है बेसिकली फोर क्वाड्रेंट्स हैं जो मेन है इसका, कि उसमें क्या होता है, वीडियो ट्यूटोरियल्स होते हैं, आपको ई कंटेंट प्रोवाइड होता है, असेसमेंट होती है और डिस्कशन फोरम्स होते हैं, ठीक है। तो जो ये मेन क्वाड्रेंट्स है इसके, कि इसमें बेसिकली SWAYAM में होता क्या है कि कुछ वीडियो लेक्चर्स के वीडियो ट्यूटोरियल्स आपको दे देंगे, कुछ आपको ई कंटेंट प्रोवाइड कर सकते हैं, सेल्फ असेसमेंट होती है, और जो डिस्कशन फोरम है, मतलब कि अगर आपको कोई डाउट है या कुछ और है रिलेटेड टू टॉपिक तो आप वो पूछ सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आता है the courses hosted on SWAYAM are in four quadrants, ठीक है, जो अभी हमने पढ़ा कि जो कोर्सेज होस्टेड हैं वो स्वयं में फोर क्वाड्रेंट्स में है, तो इनमें से कौन सा ऐसा है जो फोर क्वाड्रेंट्स में नहीं है। फर्स्ट आता है वीडियो लेक्चर, ये नेक्स्ट आता है specially prepared reading material that can be downloaded और प्रिंटेड। नेक्स्ट आता है लोकल सेंटर एंड नेक्स्ट आता है an online discussion forum for clearing the doubts. देखो अब इसमें जो है वो क्या है, वीडियो लेक्चर है ऑब्वियसली है, और कोई मटेरियल या रीडिंग मटेरियल आप जो डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है लोकल सेंटर, ये लोकल सेंटर नहीं है क्योंकि लोकल सेंटर क्या होगा कि फिजिकली टीचिंग, ठीक है, फिजिकल इंटरेक्शन अगर सेंटर बने तो ऐसा कुछ नहीं है, ये सारा हमारे पास कहाँ पे एक्सेस होता है, सारा वेब पे एक्सेस होता है, ठीक है। तो ये लोकल सेंटर इसका आंसर नहीं है। तो online discussion forum forums obviously use होते हैं फॉर क्लियरिंग द डाउट्स, ठीक है। नेक्स्ट आता है Gyanvani launch by IGNOU to cover the educational needs of India refers to. अभी आता है ज्ञानवाणी क्या है, देखो ज्ञानवाणी ज्ञान दर्शन ये दोनों ही एक इग्नू से लॉन्च हुए, तो एक कैसे हैं एजुकेशनल नीड्स ऑफ इंडिया जो क्या है ज्ञानवाणी हमारे पास बेसिकली क्या आता है, वाणी से याद रखना, वाणी से याद रखना कि ये क्या है एफएम रेडियो नेटवर्क, ठीक है। मैं ज्ञानवाणी ज्ञान दर्शन पे एक पूरा लेक्चर पहले दे चुकी हूँ, तो आप प्लीज़ वहाँ जाके वीडियोज़ को अच्छे से क्लियरली से देखना, तो आप बाद में इस पे आना तो आपको पता लग जाएगा कि आपके साथ साथ प्रैक्टिस भी हो जाएगी, ठीक है। तो जो ज्ञानवाणी है वो एक आपके पास क्या आता है, educational FM radio network, ठीक है। नेक्स्ट आता है name the scheme which aims to create research ambience in industry to promote promoting research in engineering sciences. तो इसने क्या बोला कि ऐसी कौन सी स्कीम है जो रिसर्च में मतलब जो प्रमोट करती है इंजीनियरिंग साइंस में रिसर्च, तो उसका जो आंसर है वो क्या है, RPS, research promotion scheme. Research promotion scheme एक ऐसी स्कीम है जिसमें आप क्या कर सकते हो, मतलब जो इंस्टीट्यूट्स को प्रमोट करती है, मतलब कि अगर कोई अच्छी रिसर्च है प्रमोट करना मीन्स उसको फाइनेंशियली भी मतलब हेल्प करना या कुछ ऐसे मतलब कि स्पॉन्सर करना, आप ये ऐसे कह सकते हो। तो वो कौन सी होती है, रिसर्च प्रमोशन स्कीम RPS, ठीक है। नेक्स्ट आता है NMEICT is acronym for. NMEICT किसका एक्रोनियम है, तो इसके भी देखो फुल फॉर्म ही आई है, तो इसकी डायरेक्ट फुल फॉर्म है national mission on education through information and communication technology. National, इस पर भी मैंने एक पूरा बताया है, उसमें जब डिजिटल इनिशिएटिव हम कर रहे हैं उसमें एक पूरा ब्रीफ है इसका कि क्या क्या होता है इसमें, कैसे होता है, तो आप ज़रूर देखना वो वीडियो, बहुत इन्फॉर्मेटिव है। तो इसकी जो लेकिन जो फुल फॉर्म है वो क्या है, national mission on education through information and communication technology. Next आता है which of the following not correctly match. Gyan Darshan क्या है, एक satellite based educational TV channel है, ज्ञानवाणी एक एजुकेशनल एफएम रेडियो नेटवर्क है, और मूक मैसिव ओपन मूक क्या है, मैसिव ओपन ऑनलाइन क्रेडिट्स। देखो अब यहाँ पे जो नोट करेक्टली मैच्ड है वो कौन सा है, थर्ड वन, ठीक है। ऑब्वियसली ज्ञान दर्शन हमारे पास एक टीवी चैनल है और वाणी हमारे पास एक रेडियो नेटवर्क है, पर जो मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज यहाँ पे क्या है कि क्रेडिट की वजह वो वहाँ पे क्या आना चाहिए था, कोर्सेज, ठीक है। जैसे एक हमारे पास स्वयं है, SWAYAM is a MOOC course, क्योंकि क्योंकि वो क्या है एक मतलब मैसिव, मतलब बहुत सारे लोग उसको एक टाइम पे एक्सेस कर सकते हैं और वो सबके लिए क्या है ओपन। तो जो इसका आंसर होगा वो क्या होगा, थर्ड, ठीक है।
Next, Gyan Darshan launched by IGNOU refers to which one of the following. तो अभी हमने पढ़ा कि देखो ज्ञानवाणी ज्ञान दर्शन पे भी बहुत क्वेश्चन है। Vani is your FM network and Gyan Darshan is your Gyan Darshan is your TV channel, मतलब कि आपका एक satellite based educational TV channel है। हम पढ़ लेते हैं कि ज्ञान दर्शन क्या है। ज्ञान दर्शन एक मेजर माइलस्टोन है एजुकेशनल, ये जॉइंट वेंचर है एम एच आर डी का, मिनिस्ट्री ऑफ आई बी का, प्रसार भारती का और इग्नू का। और इसके बारे में मैंने और डिटेल में एक्सप्लेन किया है उस वीडियो में, तो आप वहाँ जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट आता है which of the following instructional design is a part of SWAYAM launched by government of India. देखो इसने फिर से वही क्वेश्चन पूछा है कि इनमें से कौन कौन से ऐसे डिज़ाइन पार्ट है स्वयं के जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है। फर्स्ट कह रहा है ई ट्यूटोरियल, ऑब्वियसली है। ई कंटेंट येस है। असेसमेंट ऑब्वियसली आपको असेसमेंट भी मिलती है। डिस्कशन फॉरम्स मिलते हैं। क्लासरूम टीचिंग, अब ये नहीं है। क्लासरूम टीचिंग क्यों नहीं है? क्योंकि वहाँ पे फिजिकल इंटरेक्शन हो जाता है, पर यहाँ पे कोई भी फिजिकल इंटरेक्शन नहीं होता, ठीक है। तो जो इसका आंसर होगा वो कौन सा होगा? फर्स्ट क्या क्या इंक्लूड होंगे? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। तो वो कौन से ऑप्शन में है? First, second, third and fourth, वो किसमें है? थर्ड ऑप्शन में। तो third option is the right answer. Next आता है which of the following is online store house of all academic awards like certificates, diploma, degree, marksheet etcetera. तो इसका जो आंसर है, देखो इसने क्या बोला है कि कौन ऐसी, इनमें से कौन सी ऐसी वो है लाइब्रेरी डिपॉजिटरी जिसमें जो क्या है ऑनलाइन स्टोर हाउस है जिसमें आपके सारे अवार्ड्स होंगे, जैसे सर्टिफिकेट्स, डिप्लोमाज, डिग्रीज, आपकी मार्कशीट। तो ये जो इसका जो आंसर है वो है नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी। देखो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव था गवर्नमेंट के थ्रू। इसमें क्या होती है कि जितने भी आपके डिप्लोमा मार्क मार्कशीट्स हैं, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट्स हैं, डिग्रीज, मार्कशीट आपको यहाँ पे डिजिटली मिल जाती है, ताकि आपको ये बार बार आपको अपनी जो मार्कशीट है मतलब पेपर वर्क को कम करने के लिए बेसिकली यूज़ हुआ था। और ये सब जगह एप्लीकेबल भी हैं जो यहाँ से ये आपके बेसिकली जो भी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से कनेक्टेड होती हैं, ठीक है। तो ये नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी एक इनिशिएटिव है जिसमें आपको ऑनलाइन स्टोर हाउस मिलेगा सभी आपके एकेडमिक अवार्ड्स का। Twenty four hour seven online resource है जहाँ पे आपको सर्टिफिकेट्स, डिप्लोमा, मार्कशीट और वो भी ड्यूली डिजिटाइज और लॉन्च मिलेंगे, ठीक है। आपके इंस्टीट्यूशन जो आपके एलिजिबल सपोज के आई सी टी से तो, तो वो वहाँ से भी क्या मिलेगा, अप्रूव्ड मिलेगा, ठीक है। ऑब्वियसली इसमें आपको ये आ, सिर्फ ये नहीं है कि आपको रिट्रीवल इजी से हो रहा है, मतलब आप अच्छे से ले सकते हैं, आपको जिस टाइम पे मिल रहा है उसी टाइम पे आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। बट ये आपकी क्या करती है, वैलिडेट भी करती है, गारंटी, मतलब आपकी ऑथेंसिटी को मेंटेन करती है। ऑथेंसिटी मतलब कि आपका कोई उसको ले ना सके, मतलब कि सेफ रखता है, मतलब आपका कोई आईडी पासवर्ड होगा तो जिसको आप कोई आप ही लॉगिन कर सकते होंगे और वहाँ से अपने सारे सर्टिफिकेट या डिप्लोमास के डिग्रीज या जो भी हैं वो एक्सेस कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है which one of the following is an educational FM radio network. देखो ये फिर से आ गया कि एफएम रेडियो नेटवर्क कौन सा है, educational FM radio network. FM radio से हमें क्या याद रखना है, वानी, वानी है, और जो एजुकेशनल चैनल है वहाँ पे क्या है, दर्शन, ठीक है। चैनल क्या है, दर्शन। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या होगा, सेकेंड, दैट इज ज्ञान वाणी। ज्ञानवाणी एक किसमें आया था? 2001 में आया था। एक नेटवर्क है एजुकेशनल एफएम रेडियो चैनल का जो बहुत सारी सिटीज़ में ऑपरेट होता है। जो एम था इसका वो क्या था? एनहेंस करना और सप्लीमेंट करना टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को, ठीक है। नेक्स्ट आता है group access to digital technology and another group lack of access will cause a disparity known as. इसने बोला कि एक ग्रुप ऐसा है जिसको बहुत सारा एक्सेस है डिजिटल, मतलब वो डिजिटल टेक्नोलॉजी को आराम से एक्सेस भी कर सकता है, और एक ऐसा ग्रुप है जिसको बिल्कुल भी नहीं है। तो इसका हम डिस्पैरिटी को क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं डिजिटल डिवाइड, उसको हम बोलते हैं डिजिटल डिवाइड। फोर्थ देखो डिजिटल डिवाइड क्या होता है, बेसिकली इसमें क्या होता है कि एक अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन होता है जिसमें आप जो इन्फॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है, मतलब किसी भी ग्रुप के बीच में, वो ग्रुप सोशली भी हो सकता है, जियोग्राफिकल भी हो सकता है। सोशली अगर हम बोलें तो ऐसे हो सकता है कि ल-, कुछ गाँव की लड़कियां हैं, ठीक है, फीमेल्स हैं या मेल्स हैं, तो मेल को कहीं पे भी जाने दे रहा है, उनको एक्सेस करने दिया जा रहा है इंटरनेट या कुछ भी, उनके हाथ में फ़ोन है या लैपटॉप है या कंप्यूटर्स हैं, पर फीमेल्स को नहीं है। तो ये हम क्या बोल सकते हैं कि किसी भी एक, मतलब एक ग्रुप के बीच में या जियोग्राफिकल ग्रुप के बीच में एक क्या है डिजिटल डिवाइड, मतलब कि एक ग्रुप को तो बिल्कुल ही एक्सेस है और एक ग्रुप बिल्कुल भी नहीं है, तो उसको हम क्या बोलते हैं डिजिटल डिवाइड। और जो ये digital initiatives थे ये इसी को ओवरकम करने के लिए किए थे कि ऐसा कुछ ना रहे, मतलब सबको एक्सेस मिले, अ, जो ईजिली मतलब सबको प्रोवाइड हो, मतलब इक्विटी, मतलब सबके बीच में इक्वलिटी हो, तो इन, इन चीज़ों को करने के लिए ही ये इनिशिएटिव लिए गए थे। तो हमारा आज का ये टॉपिक ख़त्म होता है जो प्रीवियस ईयर थे डिजिटल इनिशिएटिव के। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और आई रिपीट कि इसको करने से पहले आप मेरे, अ, आंसर करने से पहले आप ज़रूर करके देखिए कि आपका क्या आंसर है और मुझे ज़रूर बताइए कि आपका कमेंट बॉक्स में क्या स्कोर रहा, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and do subscribe my channel and share this video if you like this video. Thank you.